बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बना रहे हैं क्रिस्पी लच्छे वाले पकौड़े। एग्जैक्ट बाज़ार की तरह बनते हैं और अगर आप एक घंटे पहले भी इनको बना के रख दें तो ये बिल्कुल नरम नहीं होते, क्रिस्पी रहते हैं। तो प्लीज़ इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे एक बाउल में हम सबसे पहले बैटर तैयार कर रहे हैं। दो कप हमने यहाँ बेसन लिया है। इसमें शामिल करेंगे तकरीबन डेढ़ चाय का चमचा नमक, क्वार्टर टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून अजवाइन, बेकिंग सोडा, मीठा सोडा डाला है क्वार्टर टी स्पून और डेढ़ टेबल स्पून भरकर भुना हुआ कुटा हुआ साबुत धनिया डाला है। कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे टू टीस्पून भरकर और थोड़ा थोड़ा इसमें करके पानी शामिल करेंगे और इसका काफ़ी गाढ़ा सा हमें बैटर बनाना है। तो यहाँ पे काफ़ी गाढ़ा सा हम बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर हमारा रेडी हो चुका है। तो इन पकौड़ों के लिए जो जो हम इसमें सब्ज़ी डाल रहे हैं उसमें हम डाल रहे हैं प्याज, बंद गोभी और आलू। तो प्याज और बंद गोभी को इस तरह से हमने थोड़े बड़े बड़े स्लाइसेस में, बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है और आलूओं को इस तरह से बारीक बारीक फिंगर्स में कट कर लिया है। तो अगर आपको सब्ज़ी पहले से काट के रखनी हो और थोड़ा टाइम हो आपको पकौड़े फ्राई करने में तो आलूओं को हमेशा आप पानी में भिगो के रखें, वरना विद इन फ्यू मिनट्स ही आलू काले होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहाँ हमने भी सुबह में सब्ज़ी काट ली थी तो हमने आलूओं को इस तरह पानी में भिगो दिया था। अब जिस वक्त आपको पकौड़े फ्राई करने हों उसी वक्त आपको सारी सब्ज़ी अपने बेसन में शामिल करनी है। पहले से आप नहीं शामिल करिएगा वरना जो प्याज होगी वो अपना पानी छोड़ देगी और आपको जो बैटर होगा काफ़ी रनी हो जाएगा। हमें बेसिकली यहाँ पे काफ़ी गाढ़ा सा बैटर चाहिए। तो at the time of frying आप अपनी सब्ज़ी को बेसन में शामिल करें और इस कंसिस्टेंसी का आपको बैटर होना चाहिए। अब हम पकौड़े फ्राई कर लेंगे। गरम तेल में इसको फ्राई करेंगे। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पोर्शन हम उठाते जाएंगे और अपनी कढ़ाई में डालते जाएंगे। तो ये बहुत मज़े के पकौड़े बनते हैं, बहुत क्रिस्पी बनते हैं। इसका कुकिंग टाइम तकरीबन आठ से दस मिनट है। तकरीबन आठ से दस मिनट इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करें। प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपनी इफ्तार टेबल के लिए। आपकी फैमिली में सबको ये बहुत पसंद आएंगे, बहुत क्रिस्पी बनते हैं और ये बिल्कुल नरम नहीं होते हैं। अगर आप इसे आधा घंटे पहले, एक घंटे पहले भी बना के रख दें तो ये बिल्कुल नरम नहीं होते, क्रिस्पी ही रहते हैं। तो I hope आपको ये recipe अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट recipe के साथ। टिल then अल्लाह हाफिज़।